आसपास की जितने भी गांव हैं फिलहाल वहां पर भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। क्या कुछ आगे का प्लान है प्रशासन की तरफ से?
नवजोत, यहाँ से दो हेलीकॉप्टर्स देहरादून से रवाना किए गए हैं जो, जो पूरी तरह से स्थिति का जायजा ले सके और कितनी टीम वहां पर रेस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन।
बिल्कुल दिलीप, मैं लौटती हूं, आप और जानकारी जुटाइए जरा। मंजीत नेगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मंजीत नेगी, क्या हालात वहां पर, क्या अपडेट मिल पा रहा है वहां से?
देखिए नवजोत, जोशीमठ में धौली गंगा के आसपास ये Glacier टूटने की खबरें आई हैं और उसके आसपास का जो ज्यादातर इलाका है वहां पर पावर प्रोजेक्ट चल रहे हैं और बड़ी संख्या में वो धौली गंगा पावर प्रोजेक्ट है जिसके आसपास बिल्डिंगें देख सकते हैं प्रोजेक्ट की। और जो जो शुरुआती खबर उसके मुताबिक दो धौली गंगा प्रोजेक्ट से जुड़े जो पुल हैं और पावर प्लांट हैं वो उनके बहने की खबरें आई हैं। आसपास क्योंकि पहाड़ के इलाके को देखें तो ज्यादातर नदियों के आसपास गांव के इलाके होते हैं, छोटे छोटे गांव होते हैं। तो अभी हालांकि जानमाल की खबर की पुष्टि आधिकारिक तौर पर नहीं हुई है, लेकिन जिस तरह से खासतौर से Glacier का बहाव देखा जा सकता है, भारी ऊपर जोशीमठ के आगे जो, जो पहाड़ से Glacier टूटा है और जिस तरह का प्रभाव अलकनंदा नदी यहाँ से जोशीमठ के आगे जो गंगा नदी की सहायक है अलकनंदा नदी इसको कहा जाता है, अलकनंदा में काफी तेज बहाव देखा जा सकता है। और अभी श्रीनगर तक यानी कि जोशीमठ से लेकर चमोली होते हुए श्रीनगर तक हाई अलर्ट किया गया है।
आ, मंजीत
उसके आसपास कई पावर प्रोजेक्ट हैं, कई गांव हैं और जिस तरह का बहाव देखा जा, जा रहा है उससे निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि जान माल की भी आ, काफी संभावना है नुकसान होने की। अभी Uttarakhand प्रशासन ने देहरादून से और बाकी जगहों से अपने जो लोग हैं उनको भेजा हेलीकॉप्टर के जरिए वहां पर पहुंचने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये अभी सुबह की घटना है, करीब आठ से नौ बजे के आसपास बताया जा रहा है जब ये धौली गंगा के, के का जो का इलाका है वहां पर गंगा के सहायक नदी धौली गंगा उसे कहा जाता है, उसमें एक Glacier टूटा है। टूटने के बाद अब ये चमोली होते हुए श्रीनगर और ऋषिकेश तक पहुंचेगा। तो ये इसके आसपास आप अंदाजा लगेगी कि जितने भी गांव और इसके अलावा खासतौर से काफी बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनको नुकसान की संभावना है। धौली गंगा में एक एन टी पी सी का एक बड़ा पावर प्रोजेक्ट है वहां पर, और उसके बाद ये प्रभाव धौली गंगा से होते हुए जोशीमठ, चमोली और फिर आगे श्रीनगर तक इस वक्त हाई अलर्ट किया गया है। जी
आ, मंजीत, कुछ और जानकारी अगर आप दे पाए, क्या बांध को नुकसान हुआ है? क्योंकि जो खबरें आ रही हैं उसमें ये भी बताया जा रहा है कि बांध को भी नुकसान हुआ, स्थानीय लोग भी कहीं बह गए। इस बारे में भी जरा क्लियर कीजिए, वहां से खबरें क्या इस तरह की भी मिल पा रही हैं?
देखिए, वहां पर नवजोत धौली गंगा पावर प्रोजेक्ट है जिसको सीधा नुकसान हम तस्वीरों में देख सकते हैं। जो धौली गंगा के पास जो पावर प्रोजेक्ट बना है जो वहां पर उसको सीधा नुकसान हुआ, क्योंकि Glacier टूटने के बाद सीधा वो हिट करता है वहां पर धौली गंगा में जो पावर प्रोजेक्ट है उसको हिट करता है और उसके बाद उसके साथ जो पावर प्रोजेक्ट की, के चाहे पुल हो, चाहे वहां पर जो उसके अलावा जो मशीनरी वहां पर है उसको सीधा नुकसान, वो तस्वीरों में हम देख सकते हैं। और आगे धौलीगंगा के आगे अब ये चमोली होते हुए श्रीनगर तक कई पावर प्रोजेक्ट हैं इस रास्ते में। और सबसे बड़ी बात कि पहाड़ों में जिस तरह से नदी के किनारे ये धौलीगंगा है, आगे जाके अलकनंदा के तौर पर ही बहती है, तो इसके किनारे कई छोटे बड़े गांव हैं जो बिल्कुल नदी से लगे हैं, तो सीधे तौर पर उनको नुकसान हुआ है। कई तस्वीरों में हम देख सकते हैं कि खासतौर से जब धौलीगंगा में इसने हिट किया Glacier ने, तो वहां पर जो पावर प्रोजेक्ट था वो एक तरह से सीधा बह गया। और उसके आगे जब प्रवाह आगे बढ़ता है, Glacier आगे बढ़ता है, तो उसके साथ साथ जितने और गांव और दूसरे पावर प्रोजेक्ट हैं उनको भी सीधा नुकसान हुआ है।
हम्म हम्म
हालांकि आज रविवार का वक्त है, ज्यादा मजदूरों की संख्या नहीं है, लेकिन अभी काफी बड़ी संख्या में वहां पर जो पावर प्रोजेक्ट में जो मजदूर हैं वो नदी के किनारे उस धौलीगंगा और अलकनंदा के साथ में जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं वहां पर काम कर रहे हैं, तो बड़ी संख्या में मजदूरों का, का भी जान माल का नुकसान हुआ है।
हम्म
और इसके साथ जो गांव हैं नवजोत, उनको भी नुकसान की संभावना है। दो हज़ार तेरह की आपदा आपको याद है, जब मंदाकिनी नदी में चमू जब केदारनाथ में केदार घाटी में मंदाकिनी नदी में और सरस्वती में जो तबाही आई थी, जो Glacier टूटने से, गांधी सरोवर टूटने के बाद जो तबाही मची थी, वो एक तरह से उस तरह की घटना इसको बताया जा रहा है। हालांकि अभी जब तक आधिकारिक तौर पर और स्थानीय जब वहां पर लोगों के जान माल की जानकारी नहीं आ पाती है तब तक कहना मुश्किल होगा, लेकिन जिस तरह का तस्वीरें अभी जो शुरुआती तस्वीरें हम देख रहे हैं उसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि काफी बड़ी ये घटना है।
हाँ बिल्कुल।